हुन बड़ा पानी रेहा लचार हेलो मां के मैं हूँ जदो अमित ने फोन ते पुछा था शुश्मा जी जो लंबे समय तो अपने बेटी थी अवाज सुन ली तरस रही सी ने खुशी नाड कमदी वाज विच केहा मैं ठीक हा बेटा बहुत दिनावाद फोन कीता अज मां के में जाद आई तद अमित ने केहा ओ मां कल ए है के कम दिर जावया कारण मैं तो अड़े नाड गल नहीं खर पा रहा रहा रुजेवया कारण मैं तो अनुमेल्ड नहीं आ सकदा अते पिता जी दे जान तो बात तुसी भी बहुत अकले हो गए हो मोंगे इसलिए मैं अते तो अड़े नाओ चाउंदे हां के तुसी साड़े काराओ अपने पुत्तर दे मुहूं अपने ली चिंता दे शाव्द सुन के सालना तो अपने पुत्तर तो दूर ही शिश्मा जी ठीक है मां किरपा करके एक कम होर करो कार अते चारदा खान करना वेच के मेरे खाते विच पैसे ट्रांसफर करवा दियो इस तो पहला के शिश्मा जी कर्श कारन पुछ दे उस दे बेटे अमितने के हा मां गाले है के मैं थे कज्जे ते एक फ्लैट करीद्या है याते उस पाउड़ी मेंनों बहुत सारे पैसें दी जरूरत है इसलिए तुसी जल्दी सारा प्रवंत कर लो सब कुछ जल्दी वेच के पैसे मेरे खाते विच ट्रांसफर कर देवो बेटे दी गल सुनके शिश्मा जी ने किया बेटा कार वेच के तो अड़ा करजा चुकाया जाना ह पर मैं फैक्टरी नहीं बेच सकती क्योंकि ए चार फैक्टरी तो कई औरता नों रुजगार मिलिया होया है फैक्टरी ना वेच चन दी गल सुनके अमित भरान रह गया पर फिर कुछ देर सोचन तो बाद बोलिया ठीक है मा पर किरपा करके जल्दी करो एक कहके अमित ने फ फोन आया सी शुष्मा जी काफी समय तो चप सी पर अज जदो उन्ना दे बेटे दा फोन आया ता बहुत खोश होई सन पर जिमें ही उसे पुत्तर ने फोन कट्या ओ फिर दास हो गई उन्ना दे चेरे ते जो खुशी सी ओ एक खुशी एकदम गाइब हो गई पर माननू तस चेकर देख्या जावेता शुष्मा जी पिंड दे लुकां लई किसे प्रेना स्रूर तो कट नहीं सन बहुत साल पहला उस दे पती दीख प्यान खासे विच मौत हो गई सी पती दी मौत तो बाद उन्ना दे सोना नियोंना देना जमीन जैदद करवा ती सी जिदगी मद्द नलो अपनी जिंद्गी बदिया वगजरवसर कर सकते सान पर पुत्तर अमिदी चारी विद्या लई उन्ना ने अपनी सारी समीन बेच दिती और फिर कार्दे खर्चे पूरे करने ओक्खे हो गए इसलिए उसने चार बना चुरू कर देता होली होली उन्ना दा चार कारो बा पर इन्ना बाद गया कि उन्ना ने दो कम्रियां वाड़ी फैक्टरी भी बना ली उस फैक्टरी विच पिंड दियां कई औरता नो रजगार भी मिल गया जिसना औरता कुछ पैसे कमा के आतम निर्बर बन गई या सन शिश्मा जी दा बेटा दिल्ली रेंदा है जो पिछले कई सालां तो कार नहीं आया दिल्ली रेंदे उसने एक माड़न कुडी नाड़ व्या करवा लिया है उस दा साथ साल दा एक पुत्तर भी है अमित अखरी वार अपनी माँ को डूस वी ले आया सी जादो दा ब्या होया सी उस दी माड़न पती शिखा नो पिंड दा महौल बि खेवाज है उसनों बिल्कल भी प्यार नहीं करदा कि कोई पुत्ते ने माँ साल माँ तो दूर रह सकदा है जी या गलन सुनके शिश्मा अकसर प्रशान हो जांदी सी सवर गवा बैठ दी सी फुट-फुट के रून लग पैंदी सी ओने चौंदी सी के उस दे पुत्तर वा है उन्जे गल किसे तो लुकी नहीं सी के उस दा पुत्तर हार रोज उस नल फोन ते गल करनू छड़ो कदे उस दा हाल चाल पुच्छन लेवी फोन नहीं करता शिश्मा जी आप ही अकसर अपने बेटे नल गल करन लेई फोन कर दे सान पर पिछले छे मिन्या तो उनना दे लड़के ने उनना दा फोन चुकना भी बंद कर देता सी ओ अपनी दुनिया विश्खुश सी पर शुष्मा जी ने अपने बेटे वारे कदे शकायत नहीं कीती सी आखिर मां जो सी पर अज जदो शुष्मा जी दे बेटे ने उनना नू अपने कोड आके रहन लिके आता है चुन के उनना दी आखा विचिक बखरी ही चमका आगई ओ तुरंत पिंड़ दे सर पांचनु मिल दी है ते उसनु सारी कहाणी दस दी है ते केन्दी है सर पांच जी मेरा बेटा आमित मेनू अपने कोड रहल लिके रहा है ओ मेनू बला रहा है ते उसनु कुछ पैसें दी वी लोड है इसलिए मैं अपना कार वेचना चांदी हैं जेकर तुसी कोई जिहा वेक्ती जान दे हो जो कार खरीदना चांदा है ता किरपा करके मेंनू दसो एक कार वाजब कीमते वेच के मैं अपने पुत्तर को जावांगी ता सरपांच बोलिया शिश्मा चाची जी तुसी बिल्कुल ठी कह रहे हो पार मेंनू इक गल दसो तो जदो तुसी अपने पुत्तर को जाओंगे ता तो अड़े कारोबारन कोण संबालेगा पिंड दियां कई और तानू तो अड़ी चार फ्रेक्टर विच काम कर दिया हन उनना और तान की होवेगा सिर्फ तो अड़े हथ अठाना बने चार स्वाधी हुन दे हन जदो तुसी चले गे तांस चार दी गुणवत्ता कट जावेगी एस उनके शिश्मा जी ने कहा सर पांच जी इस वारे बिल्कुल भी चिंता ना करो मैं इसनू समाल लमांगी सर पांच नाल गान कर नतो बाश शिश्मा जी जल्दी नढकारदे नेडे अपनी चार दी फ्येक्ट्री ते आ जानदे हन अते सारिया औरता नू बलागे उन्हान आपने जानदी खवर दिनदे हन। अपनी फेक्टर विच काम कार्णवाली सब्तोत जर्बेकार औरत कमला नू अपनी फेक्टर दी जिम्मेवारी सौंप दे हो उसुनू अपने थनल बढ़ाय विशेश मसाला वी दिन्दे हन जिस नान जारदा सवाद इनना बाज जान दा सी के लोग अपने अंगला जुन सब कुछ समझान तो बाज शिश्मा जी अपने बेटे देनकार लजाण एक कुछ मठेग्या बनोड लगी बेटे दी मनपसंद बरफी अते देसी के ओधिया पिनिया ते कोज चार भी पैकार लेंदी है इक पासे तो अनौन अपने बेटे दे नाल रहन दी खुशी सी पर द सारे लोग कानू अलविदा केहा तेरे लगड़ी चल पई दिल्ली स्टेशन ते उत्तर के उन्ना ने बड़ी खुशी नाल पड़े पुत्तर नू फोन मिलाया जिमें ही अमित ने फोन चुक्या शिश्मा जी ने तुरंत केहा बेटा अमित बेटा मैं स्टेशन ते जा मांगा अमित उस समय अपनी पत्नी शिखाना पार्टी चिसी जिवें ही ओ आन लगा था उस दी पत्नी ने कहा असी अपने दोस्ती मंगनी पार्टी तो जल्दी बापस चले गे ता असनू बुरा लगेगा तुसी थोड़ी देर बाद मानू लाया आयो दुज्जे पास शिश्मा जी डीक करदे करदे ठाग गए पर अमित दा कोई स्राग नहीं मिलेया थोड़ी देर बाद शिश्मा जी ने अमित नू फेर फोन कीता पर अमित ने फोन चुक्या ते कहा मा मैं इस विले बिजी हां इसले में नू ओन विच तेर हो जावेगी मैं ता नू पता दस देन दा हां तुसी आप आटो लेके कार पहुंजाओ एक कहके अमित ने फोन कट देता बेटे दा सपस्ट जवाब सुनके थकावट दे नार नार सुश्मा जी दे चेरे ते इन राशा दे पाभी दिखाई देन लगे ओ मान ही मान वी सोचन लगी के जदो स्टेशन ते आटो चालक ने कहा माता जी मैं तो अनू छाट दिन दा हां शिश्मा जी जल्दीना आटो वीच बैठ गी अते अपने बेटे दे कार ली रवान ना हो गए आमित बिल्डिंग दी चौथी मंजल ते रहेंदा सी अते लिफ्ट भी उस दिन बांदा सी शायद किसे तकनिकी खराबी कारण फास गई सी शिश्मा जी दा समान भी बहुत सी उनना ली इसनार चौथी मंजल तक पहुंचना बहुत अख़ा सी फिर आटो चालक नू उनना ते तरसाया अते केहा मा ले आओ मैं तो अड़े समान नू सिखरते ले जान दा हाँ आटो चालक तुरंत सारा समान लेके चौथी मंजल ते पहुंच गया शिश्मा जी ने उसनू बहुत सारा शीरवा देते अते द्रवाज़े दी कंटी बजाई हुन तक कुज़ा पुत्तर ते नू विकार आ चुके सी शिश्मा जी दे पुत्तर अमित ने द्रवाज़ा को लेया इनने लंबे समय बाद जिवें ही उन्ना ने अपने पुत्तर नू देख्या ता उन्ना दा चेरा खुशी नल चामक गया इस तो पहला के उप कुछ बोल सकती एक उच्ची वाज़ विच कुत्ता पुँक गया शिश्मा जी उच्ची उच्ची चिकर लग पई अथे काड़ी ना दरवाज़े तो बहर पाज गई एक की ही है अमित की तुसी कार विच कुत्ता रख्या है फिर शिश्मा जी दा पुत्ता अंकूर पिछे तो आया अथे बोलिया दादी जी एक कुत्ता नहीं है साड़े कार दो कुत्ते हन शिश्मा जी होर भी कबरा आ गए क्योंकि ओ कुत्ते नो बहुत डरदे सी अमितने के हमा कबरा हुना ए दो में तो अनू कुझ नहीं कहनगे पुत्तर तेनू पता है के में नू कुत्ते पसान्द नहीं नहीं बाबा मैं इते नहीं रह सकती मैं आज ही अपने कार बापस जा मांगी इस सब सुन के उस दीनू कमरे तो बाहर हाई यते कुट्यान उरसी नरबन के बोली कुझी दिना विचे तो आड़े दोस्त बन जानगे यता अनू बिल्कुल भी प्रिशान नहीं करनगे ये कहके उस शुष्मा नू अंदर ले आयाई अते सोफे ते बठा देता इनने सालना बाद अपने बेटे अते नू दे चेरे देखके शुष्मा जी दी खुशी दी कोई हद न रही ओ सिर्फ उना दिया बलामा ले रही सी पर शुष्मा जी नू लगदा सी के उनना दा पुत्तर खुश नहीं सी शुष्मा जी ने इनना सारी अंगला नू नजर अंदाज कार देता ते चेरे ते खुशी दा प्रक्टावा रख्या शुष्मा जी ने पिंड तो ले आ दिया सारी चीज़ां अपने इनू नू देड़ियां शुरू कर देतियां अते सब कुछ देड़ तो बाद उन्ना ने चारदा डब्बा कड के मेज से रख देता जि में ही चारदा डब्बा कड़ेया अमित प्रशान हो गया ते गुसे विच बुलेया तुसी एत्थे वी चार ले आंदा की तुसी नहीं जान दे के मेंनू चार दी महक पिल्कुल भी पसंद नहीं है मेंनू मेरे कार विच चार दी महक नहीं चाही दी इसनू ले जाओ ते इसनू बाहर सुट देओ अमित दे कैन तो बाद शिश्मा जी ने तुरंट चार दा डबा चुक के अपने बैग विच पा ले आ उसनू कार पंचे दो कंटे वी नहीं होए सन के उस दी नू शिखा ने उसनू सारा कार दिखोना शिरू कर देता शिश्मा जी हरान सन उसनू सारी तामा दिखोन तो बाद उसनूर सोई विच लेए ये ते केहा माता जी ये साडीर सोई है सारा राशन सोई विच हेठ लिया लमारिगा मिच रख्या जानदा है अते कुत्यां ले खान दा समान एक बखरे द्राज विच रख्या जानदा है एक कह के ओएक एक कर के सारी अंगला उन विस्थार नालदस्थं लगी केडा समान कित्थे रख्या है शिष्मा जी सोच के हरान रह गए कि उन्ना दिनों ओदियां हैं इसारी अंगला क्यों समझा रही है इस दुरान उसदे पोते अंकुर ने कहा दादी जी की तुसी जान दे हो के असी एक मिहीं नेदियां चुटियां में नौण जा रहे हैं हाँ असी उत्थे बहुत मस्ती करांगे एस उनके शिश्मा जी अपने बेटे ते नून उस्वालियां नजरा नार देखन लगगे ता उनना दा पुत्तर अंकर बोलिया हाई दादी ता अनून नहीं बता सी इसे लिए मम्मी डड़ी ने ता अनू इत्थे बलाया है ता जो साठे जान तो बाद कुत्तियां दी अदे कार दी देख पाल हो सके इस के सुष्मा जी दे पैरा हिटो जमीन खिस गई उनना दी हरानी दी कोई हद न रही क्योंके होन ता कोई ही सोच रहे सान के ओ उनना दा पुत्तर अते नू उनना दी चिंता कर दे हन इसे लिए उनना ने उसनो बलाया है ओ कुत्तियां तो बहुत दूर रहे दी सी ते होन उसनो उनना दी देख पाल करनी पवेगी ए सोच के शुष्मा जी ने कहा बेटा तुसी जान दे हो के मैं कुत्तियां तो किना ड उस तो बाद तुसी दोमा दे दोस्त मन जाओंगे एक कहके अमीत अपने कमरे विच चला गया शिश्मा जी ने सोचन लगी कि वो अपने बेटे ते नू दे नाल नाल खुशी नाल रहना आई सी पर इत्थे पुत्त ते नून नू कर विच नोकरणी बनाखे रख देता है उस ते नू अपने पुत्तर नाल लाके छुटिया मनाउंट चले गए शिश्मा जी सोच रहे सन के कम बाड़ी दे ओन नाल ना दा कम असान हो जावेगा के अचानक फोन दी कंटी बज्जी ना दीनों शिखा ने फोन की ता फोन ते कहा मा नौकरणी कुछ दिना नहीं आएगी हुने ही उस दा काल आया है उस दा पती चानक बिमार हो गया है ते हस्पतार विच दाखल है इसलिए तुसी का अरदा सारा कम समाल लो एक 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 उसने फोन कट देता इन्हें बड़े का रविच शिश्मा जी दो में कुट्यान कले रहे गए ओ कुट्यान तो बहुत डर्दी सी पर फिर भी उन्हान खोन दी कोशिच करन लगी अंजान चेरा देखके दो में कुट्यान बेकाबू हो गए यते उस ची पौँक रहे सन शिश्मा जी नू प्रशान कर रहे सन दो में ओ शिश्मा जी नू प्रशान कर रहे सन सारे कार विच अपड़ा दफडी मच गई ओ उसे तरा खोन लगी जिस तरा उन्हान दी नू ने खोन लगी केहा सी फिर होली होली दो मा कुट्यान आड़ दोस्ती हो गई यते कुझी दिना वेची कुदुजे नू प्यार कान लग पे शाम नू शिश्मा जी कुट्यान नू सैर करन ली बाहर ले जान दे सन होली होली उन्हान दी ससाइटी दे बहुत सारे लोकान आड़ जान पचान हो गई कदे कदे ओ अपने हत्था ना बने चार दे छोटे छोटे डब्या विच उन्हान लोकान नू दे दिन्दी जदो ससाइटी दे लोग के उनना दा चार खांदे दा तरीफ किते भिना नहीं नहीं दे लोग उसनों चाची कहन लगे जिमें उननों पेंड विच पलाया जानदा सी एक दिन ससाइटी विच मिटिंग हुई अपने पुतर हते नूं धि थाँ शिश्मा जी मिटिंग विच चली गई मिटिंग विच सार्या नू दस्या गया के उनना दी ससाइटी विच कुकिंग मकाबला करवाया जा रहा है जो भी इस मकावले विच हिस्सा लेना चौन दे हन उन्हानु सद्धा दिता जन्दा है मकावले विच के बेटी दे बहुत सारे लोग काने पाग लिया पर शिश्मा जी चुपचा बेटी सब कुछ सुन दी रही सुसाइटी दे लोग कहन लगे आणटी तुसी बहुत वधिया चार बनोंदे हो तुसी वी इस मकावले विच हिस्सा क्यों नहीं लदे इस मकावले दे जद तुन दो लखर पेदते जानगे सारे मेंबरा दी बेंती ते शिश्मा जी ने मकावले विच हिस्सा लेनदा फैसला कीता मकावले विच बहुत सारे लोग काने वकवक तरांदे स्वादी पकवान त्यार कीते अथे शिश्मा जी ने कई तरांदे स्वादी चार त्यार कीते अथे पेश कीते सारे यां दे पकवान बहुत स्वासन पर शिश्मा जी दे चारदा मकाबला कोई नहीं कर सकदा सी नतिजे वजो शिश्मा जी ने मकाबला जित लिया कारपर्त दे शिश्मा जी सोचन लगे कि एक इनना खुश किसमत है क्यों आज जोनना दे मकाबले विच दो लखर पे जित ते हन ते आज जोनना दा पुतर ते नो चुटिगा तो बाद कार परत रहे सन जिमें ही बच्चे कार आण गे उस मकाबला जित तन दी खवर सांजी करके उनन हो राल कार देंगे भाड जिस पाल शिषमा जी कार पहुंची अते अंदर चली गई इस तो तरंत बाद आमित अपनी पत्नी अते बच्चे ना कार पहुंच गया कार दे अंदर दाखल हुन दे ही कार दी रहा देखर देखके पुतर ते नूं दोवें पढ़क गई उसने देखिया के पूरे कारवेच हफ़णा दफडी मच गई सी उसने दोननों कुत्ते आने हैं उसने कारदे परदे फार देते सान अधे कारवेच इदर उदर चाड़ा मार रहे सान ये सब देख के शिखा अपनी ससनों बोलन लगी उसने के हा माता जी तुसी कुछ दिन भी कार नहीं समार सके तुसी इनने बेपरवा कि में हो सकते हो शिश्मा जी ने के हा बेटा मैं कुकी मकाबले विच इससा ले आ सी इस करके कुत्तेया ने पिछोए सब कीता देखो मैं मकाबले विच चार बना के दो लखर पेदा नाम जित्तिया है फिर हमीत ने केहा तुसी ये ड्रमा एथे वी शिरू कर दिता ये सड़ा कसूर सी के असी करदी जिमेवरी तो अनुसों अपतिती एक कहके ओ दो में हत पैर मार के अपने कमरे विच चले गे रात सौ नहीं सकी अते अगली स्वेर वो अपना सारा समान बन के तुरंत रेलवे स्टेशन वल चल पे उस दी नू ने देख्या के उस दी सास कमरे विच ओं गाइब सी दोना ने उनन लबना शुरू कर दता अते अमित ने जल दी अपनी मान फोन खीता मा तु इनी स्वेर किते चली गई की तुसी जान दे हूं के असी किन्ने चिंत सी पुत्तर मैं हूं कार जा रही हां अते जित्थे इज्जत दिसकार ना रह सकां मैं तेरे कार नू अपना कार समझया पर तुआ डिंगा नजरा मिच मेरा रुतबा शायद सिर्फ एक नोकर न सी कार वेक के जो पैसे मिले ओ मैं पहला ही तेरे नाम कार देते मैं कावले विच जित्थे पैसे वी इलमारे विच रखे हन तुसी ए वी चुक लेडा एक कहके शिश्मा जी ने फोन काट देता शिश्मा जी फैक्टरी विच बने कमरे विच्छी रहन लग पे अते अपनी विच्छ रोज गए उन्ना ने अपने चार दे कम नू हो रगेब दालेया चार दी फैक्टरी श्रू किते ती साल हो गए सन थोड़े दिना बाद उन्नानू सरकारी पत्तर आया जिस विच लिख्या सी के अगले दिन खवार विच खवर शपी उन्ना दा पत्तर ते नू अपनी मा कड़ पिंड पहुंची उन्ना दी नू अपने पैरी अपने पैहार ली माफी मंगल लगी उन्ना दे पत्तर ने किया के मा मैं तो नू हमेशा अग्गे बदन तो रोकदा रे हाँ हाँ उस दे पैरी पै गया मा कहें दी कि तू जिन्ना मरजी वड़ा क्यों ना हो जमेंगे बच्चा ही रेंगा शिश्वा जी ने नू पत्रों अपने जपी विच ले लेया उन्ना दी सारी कड़तन दूर हो गई फैक्टर वीज मजूद सारे बच्चा वेच हंजूसान नू ना दा पेतर बापस मिल गया सी मात उख दी था सुख यी दिन दी है जिन्नी मरजी तांक